स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। ITI employability skill first year सभी ट्रेड के लिए आज एक क्लास 17 होगी यहाँ पे, जो कि निमी का नया पीडीएफ 2023 के पहले जस्ट 22 जून को जारी हुआ था, उसकी क्लासेस हम आपकी यहाँ पे करवा रहे हैं हिंदी और इंग्लिश दोनों में। तो आज का जो मॉड्यूल रहने वाला और रहने वाला एंटरप्रेन्योरशिप, एंड अगर आपने इसके पहले के मॉड्यूल्स और क्लासेस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप जाके उन्हें जरूर चेकआउट कीजिएगा। साथ में आपको सेकेंड ईयर की प्लेलिस्ट, इसके अलावा Workshop Calculation and Science और ड्राइंग की भी प्लेलिस्ट मिल जाएगी, उनसे आप जाके उसकी भी स्टडी कर सकते हैं। आपके एग्जामिनेशन करीब हैं, इसलिए हमने यहाँ पे एक चीज़ सोचा है। अभी आपका जो क्लास है एंटरप्रेन्योरशिप वाले चैप्टर में टोटल 70 क्वेश्चन है, जिसमें हम 35 और 35 करके दो पार्ट में आपका इसको कंप्लीट करवा देंगे। इसके बाद जो आपका बचेगा कैरियर डेवलपमेंट, और ये एक एक पार्ट में आपका कंप्लीट हो जाएगा और दो पार्ट में ये, यानी इस वीडियो के बाद आपको टोटल दो, दो, चार, एक, पाँच, पाँच वीडियोज और मिलेंगे, जो कि आपके मंडे को एग्जामिनेशन उससे पहले पहले हम कंप्लीट करवा देंगे सैटरडे संडे में ही, जिससे आप लोग आसानी से अपने एग्जामिनेशन में अच्छा परफॉर्म कर सकें। तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के क्वेश्चन आंसर्स। बस एक रिक्वेस्ट होगी आपसे, वीडियो को लाइक वाला बटन दबा दीजिएगा, साथ में रेड कलर का जो सब्सक्राइब बटन है उसे हिट करके बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा, जिससे आपको एग्जाम हो जब होंगे तो एग्जाम के दिन क्या-क्या क्वेश्चन आ रहे हैं, कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, उनका जो ओपिनियन होगा वो भी आपको चैनल पे मिलता रहेगा। स्टार्ट करते हैं। लास्ट में एक बोनस क्वेश्चन होगा, उसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में करना बिल्कुल मत भूलिएगा। पहला क्वेश्चन यहाँ पे एंटरप्रेन्योरशिप वाला जो चैप्टर, उद्यमिता जो चैप्टर है उसका, what is, what is entrepreneurship, यहाँ कह रहा है उद्यमिता क्या है। अब आपको चार ऑप्शंस मिल रहे हैं। A starting a new career, मतलब एक नए कैरियर की शुरुआत करना है। बी है मैनेजिंग कैरियर, कैरियर प्रबंधन। सी है रनिंग योर ओन बिजनेस, अपना खुद का व्यवसाय चलाना। या डी है सपोर्टिंग अ बिजनेस पर्सन। ध्यान दीजिए उद्यमिता क्या होती है। एंटरप्रेन्योरशिप या उद्यमी वो कहलाता है जो अपना खुद का व्यवसाय क्या करता है, रन करता, अपना खुद का व्यवसाय चलाता है एंड साथ में कुछ लोगों को हायर करके नौकरी पे भी रखता है। जो खुद सिर्फ काम करे उसे हम लोग कहते हैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, लेकिन जो एक उद्यम लगाए एंड साथ में कुछ लोगों को हायर करके काम करे उसे हम लोग उद्यमी या एंटरप्रेन्योर कहते हैं। जैसे आप देख रहे हैं अपने देश में बड़े-बड़े एंटरप्रेन्योर भी हैं और छोटे-छोटे भी हैं जो कम लोगों को जॉब दे रहे हैं, जैसे अंबानी जैसे लोग हैं जिन्होंने बहुत लोगों को रोजगार दिया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे 2 number, what are the duties of an entrepreneur. यहाँ पे कह रहा है कि एक उद्यमी के कर्तव्य क्या हैं। अब उद्यमी के क्या कर्तव्य हो सकते हैं? टॉकिंग टू कस्टमर, मतलब अपने कस्टमर्स जो होंगे उनसे बात करना। बी है मैनेजिंग फाइनेंस एंड बजट, वित्त और बजट का प्रबंधन करना। मैनेजिंग द बिजनेस, व्यवसाय का प्रबंधन करना। या ऑल ऑफ the above, उपरोक्त सभी। तो एक उद्यमी की ये तीनों ड्यूटीज़ बनती यहाँ पे, ये तीनों कर्तव्य होते हैं। तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, ऑल ऑफ the above, यानी उपरोक्त सभी।
अब तीसरा यहाँ पे प्रश्न है, an entrepreneur runs a business mainly to space. एक उद्यमी मुख्य रूप से किसके लिए व्यवसाय चलाता है? गेन एक्सपीरियंस मतलब एक्सपीरियंस गेन करने के लिए, बी है वर्क यानी काम करने के लिए, सी है सपोर्ट अदर बिजनेस पर्सन अन्य व्यवसायिक व्यक्ति का समर्थन करने के लिए, या डी है अर्न प्रॉफिट। तो मेनली यहाँ पे क्या आपका मोटो होता है, कोई भी बिजनेस करने का मोटो आपका क्या होता है? सबसे प्रॉफिट कमाना, ठीक है। मेन मोटो प्रॉफिट कमाना होता है, एक्सपीरियंस गेन करना, काम करना, ये सारी चीज़ें भी आती है, लेकिन ये इसके बाद सेकेंडरी है। तो यहाँ पे जो मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर है वो क्या है? अर्न प्रॉफिट्स, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? अर्न प्रॉफिट मतलब लाभ कमाना। तो राइट आंसर आपका हो गया ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, Pratibha wants to start a biryani hotel, what will she need first. Pratibha एक बिरयानी होटल शुरू करना चाहती है, उसे पहले क्या चाहिए होगा? अब अगर आप कोई भी चीज़ पहले शुरू करना चाह रहे हैं, सबसे पहले आपको एक बिजनेस प्लान चाहिए होता है। क्या चाहिए होता है? बिजनेस प्लान। पहले आप बिजनेस प्लान देखेंगे, आपका प्लान क्या है, कैसे आप स्टार्ट करेंगे, क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत होगी। उस चीज़ को करने के बाद आप बाकी चीज़ें सोचते हैं, नाम का बोर्ड क्या होगा, आइटम्स क्या रखे जाएंगे, किचन के इक्विपमेंट्स क्या-क्या होंगे, बट सबसे पहले आप क्या बनाते हैं? बिजनेस प्लान। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका? Option number A, business plan. Next है question, Shaheen wants good cook to work in her hotel, what is a proper way to hire them. Shaheen चाहती कि उसके होटल में अच्छे कुक काम करें, उन्हें नौकरी पर रखने का उचित तरीका क्या होगा? By reaching other hotel staff, मतलब होटल के अन्य कर्मचारियों से पहुँचें, अदर होटल स्टाफ जो होते हैं और उनसे बात करें, उनको ले आएँ। बी है बाय एडवर्टाइजिंग द जॉब, नौकरी का विज्ञापन करके। सी है बाय आस्किंग हर रिलेटिव, अपने रिश्तेदारों से पूछ के। या डी है नन ऑफ द अबव, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आपका यहाँ पे राइट आंसर बनता है बाय एडवर्टाइजिंग द जॉब, यानी नौकरी का विज्ञापन करके हायर करना सबसे उचित तरीका होगा। अगला क्वेश्चन है, what the most important skill needed for a successful entrepreneur. एक सफल उद्यमी के लिए सबसे महत्वपूर्ण कौशल क्या है? अर्निंग मनी, पैसा कमाना। बी है सर्विंग द सोसाइटी, समाज की सेवा करना। सी है हैविंग एन एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट, यानी उद्यमशील मानसिकता का होना। या डी है एक्सपेंडिंग मार्केट्स, यानी बाजारों का विस्तार। देखिए ये क्वेश्चन कुछ कुछ ऐसे हैं ना जो आपके पुराना पीडीएफ था ना उसमें भी ये क्वेश्चंस थे, बट ऑप्शन थोड़े से ना वो कॉम्प्लिकेटेड थे, यहाँ ऑप्शन सिंपल कर दिए गए। यहाँ ऑप्शन ऐसे रख दिए गए कि आप ऐसे बता दो कि हाँ ये सारे गलत हैं, बस यही सही है। तो यहाँ सबसे महत्वपूर्ण कौशल यही है कि आपका एक एंटरप्रेन्योरियल माइंडसेट होना चाहिए, उद्यमशील आपकी मानसिकता होनी चाहिए, तभी आके आप एक सफल उद्यमी बन पाएंगे। हर एक अप्स एंड डाउन्स में आप सही रह पाएंगे और अपने व्यवसाय को आगे बढ़ा पाएंगे। ठीक है, तो राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी।
अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन है an entrepreneur can help the society by, यहाँ कह रहा है एक उद्यमी जो है समाज की मदद कैसे कर सकता है। सीकिंग न्यू अपॉर्चुनिटी मतलब नए अवसरों की तलाश करके। बी है मार्केटिंग द प्रोडक्ट, उत्पादों का विज्ञापन करके, मार्केटिंग करके, ठीक है। सी है work with a team of people, लोगों की एक टीम के साथ काम करके। या डी है क्रिएटिंग जॉब अपॉर्चुनिटी, नौकरी के अवसर पैदा करके। तो एक उद्यमी समाज की मदद जो कर सकता है वो सबसे अच्छी मदद यही होती है कि आप जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट करते हैं। आज आप देख रहे हैं बड़े-बड़े जो उद्यम हमारे यहाँ लगे, चाहे वो टाटा ग्रुप हो, अंबानी ग्रुप हो, आदित्य बिरला हो, और भी बड़ी-बड़ी जो कंपनीज हैं, मारुति सुजुकी हो गई, अशोक लेलैंड, जो भी हैं, आप आसपास आप में जो भी कंपनियां हैं उनमें कितने सारे लोग, कई लाख लोग मिलके काम कर रहे हैं, कई लाख परिवार उनकी वजह से चल रहे हैं। हम आप भले उनको कुछ भी कह दें कि इनके साथ ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है, बट वो उद्यमी हैं जो आज इतने सारे परिवारों का कह लीजिए आप पेट पाल रहे हैं, ठीक है। आपने अपने आसपास भी देखा होगा कुछ शॉपकीपर्स होंगे जिनकी बड़ी-बड़ी दुकानें होंगी, उनके यहाँ 8 से 10 लोग काम कर रहे होंगे। हो सकता है आप कई लोग ऐसे भी कहते हैं कि हाँ ये तो करता है, ऐसा पैसा कम देता है, ऐसा वैसा, बट शोषण भी है, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ परिवारों की वो रोजी रोटी भी चलाते हैं अपने उद्यम से, अपनी मेहनत से, अपनी सोच से, ठीक है। तो जॉब अपॉर्चुनिटी क्रिएट करना आज के टाइम में जहाँ इतना बेरोजगारी है, ये एक सबसे बड़ा समाज की मदद करने का काम हो सकता है। अगला क्वेश्चन है qualities of a strong entrepreneur are, एक मजबूत उद्यमी के गुण क्या हैं? एक स्ट्रांग एंटरप्रेन्योर कोई होगा उसके गुण क्या होंगे? लर्निंग फ्रॉम फेल्योर, ये तो सबके अंदर गुण होना चाहिए, अपने फेल्योर से ना कभी भी हारना नहीं चाहिए, उससे सीखना चाहिए कि हमने कहाँ गलती की और ये गलती अब दोबारा नहीं करनी है। बी है बिल्डिंग रिलेशनशिप विद कस्टमर्स, ग्राहकों के साथ संबंध बनाना, ये भी एक मजबूत उद्यमी का बहुत अच्छा गुण होता है। सी है यहाँ पे वर्किंग हार्ड, कड़ी मेहनत तो आपको करनी होगी चाहे जिस फील्ड में आगे बढ़ना हो आपको। तो डी यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव सही हो जाएगा, क्योंकि ये तीनों काम आपको एक स्ट्रांग एंटरप्रेन्योर में देखने को मिलेंगे या उनके गुण होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है Pooja started a food court which gave good profit. देखिए वीडियो थोड़ा बड़ा हो सकता है, बट आप लोग पूरा अगर देखेंगे तो हमें भी अच्छा लगेगा, एंड पूरा देख के आप लोग कमेंट भी करेंगे, लाइक भी करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर भी करेंगे, तो काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा। क्वेश्चन यहाँ पे Pooja started a food court which gave good profit with many customers, यानी पूजा ने क्या किया, एक फूड कोर्ट शुरू किया जिससे उसे बहुत अच्छा मुनाफा हुआ, जिसमें बहुत सारे कस्टमर्स जुड़ते चले गए। एक साल के बाद 1 ईयर लेटर हर कस्टमर्स रिड्यूस, उसके कस्टमर कम हो गए। What should Pooja do to solve this problem, अब पूजा को क्या करना चाहिए इस समस्या के समाधान के लिए, तो क्या करना चाहिए? पहला ऑप्शन है चेंज द कुकिंग स्टाइल, अपना खाना बनाने की शैली बदल दे।
बी है collect the feedback from the customers. ये सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी भी बिजनेस में, जो आपके क्लाइंट हो, जो आपके कस्टमर्स हो, उनसे आप फीडबैक लीजिए। अगर नेगेटिव फीडबैक आता है तो उसको सही तरीके से लेके उस चीज़ को सुधारिए, और पॉजिटिव फीडबैक आता है तो वहाँ पे थैंक यू करके उसको मेंटेन रखने की कोशिश कीजिए, तभी आपका बिजनेस चलेगा। तो यही यहाँ पे राइट आंसर है। क्या है कि कस्टमर से फीडबैक लेना है एंड उसके अकॉर्डिंग फिर आगे एक्ट करना है। क्लोज द फूड कोर्ट, ये कोई ऑप्शन नहीं होता कि आप ना हो रहा हो आपसे बंद कर दो, उसमें लगना पड़ता है। चेंज हर बिजनेस, बिजनेस भी बदलना इतना आसान हर बार नहीं होता है। दसवां क्वेश्चन है, Raju wants to start a textile shop, which of the following is the first step. Raju एक कपड़े की दुकान शुरू करना चाहता है, निम्नलिखित में से कौन सा पहला कदम होगा, पहला स्टेप होगा? पहला स्टेप क्या होगा? रेंट ए शॉप नहीं। परचेज न्यू फैब्रिक्स बिल्कुल नहीं। बिजनेस प्लान, कोई भी बिजनेस स्टार्ट करने का पहला स्टेप होता है बिजनेस का प्लान। आपको प्लान करना होगा, आप क्या-क्या चीज़ें रखेंगे, कितना मार्जिन रखेंगे, किस तरह की चीज़ें रखेंगे, कहाँ पर रखेंगे, बहुत सारी चीज़ें होती है बिजनेस का हिस्सा, उन सबको प्लान करना होता है। फिर बाकी स्टेप्स आते हैं, शॉप रेंट लेना है, स्टाफ लेना है, न्यू फैब्रिक्स लाने, ये सारी चीज़ें बाद की होती हैं। ठीक है, तो राइट आंसर क्या हो गया आपका? Option number C, business plan. अगला क्वेश्चन यहाँ पे, व्हाट इज सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, स्वरोजगार क्या है? तो स्वरोजगार क्या होता है आपका? बिजनेस पर्सन मतलब व्यवसायी व्यक्ति। बी है फ्रीलांसिंग और running a business rather than working for an employer. यहाँ कह रहा है नियोक्ता के लिए काम करने के बजाय फ्रीलांसिंग या व्यवसाय चलाना सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होता है। सी है सेल फूड आइटम्स यानी खाद्य पदार्थ बेच लो आप, या डी है एंटरप्रेन्योर। तो यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट किसे कहते हैं हम लोग? फ्रीलांसिंग करना, ठीक है, या ऐसा कोई बिजनेस रन करना, ठीक है, मतलब अपना बिजनेस कर लेना लेकिन किसी एम्प्लॉयर या किसी के अंडर में जाके काम ना करना, उसी को क्या कहते हैं? स्वरोजगार कहते हैं। ठीक है, जैसे फॉर एग्जांपल हम आपको कहें, जैसे आप एक प्लम्बिंग का काम शुरू कर दो और अकेले करो आप, या आप मोबाइल रिपेयरिंग का काम शुरू कर दो, तो ये सब सेल्फ एम्प्लॉयमेंट होता है कि आप खुद से कर रहे हैं। आप घर पे बैठ के ऑनलाइन कुछ काम करना स्टार्ट कर दो कि कुछ कुछ लोगों के लिए, कुछ वेबसाइट्स के लिए, उन सबको यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट या स्वरोजगार कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, a person who hires other people for their business is an. एक व्यक्ति जो अपने व्यवसाय के लिए अन्य लोगों को काम पर रखता है वह क्या है? सेल्फ एम्प्लॉयड है, एम्प्लॉय है, एंटरप्रेन्योर यानी उद्यमी है, या एम्प्लॉयर यानी नियोक्ता है। उसे हम लोग कहते हैं एंटरप्रेन्योर। जो अपने व्यवसाय के लिए और लोगों को पे काम को रख, मतलब काम पर रखेगा उसे हम लोग कहते हैं उद्यमी या एंटरप्रेन्योर। और जो किसी की नौकरी ना करके खुद ही सारा काम करे उसे कहते हैं सेल्फ एम्प्लॉयड। ठीक है, अपना कोई स्वरोजगार कर ले।
अगला क्वेश्चन है, what are the qualities of an entrepreneur that a self employed person also needs to have. एक उद्यमी के वे कौन से गुण हैं जो एक स्वरोजगार वाले व्यक्ति में भी होने चाहिए? क्रिएटिव थिंकिंग होनी चाहिए, प्रॉब्लम सॉल्विंग मतलब समस्या का समाधान करने की क्वालिटी होनी चाहिए, कस्टमर सर्विस ग्राहक सेवा ये गुण होना चाहिए, या ऑल ऑफ द अबव। तो ये तीनों गुण एक स्वरोजगारी में भी होने चाहिए और एक उद्यमी में भी होने चाहिए। ठीक है, ये तीनों गुण आप में अगर हैं तो आप अच्छे स्वरोजगार या उद्यमशील बन सकते हैं। अगला क्वेश्चन है 14 नंबर यहाँ पे, Vidya is single handedly selling homemade pickles to her neighbours, who is Vidya. Vidya अकेले ही अपने पड़ोसियों को घर का बना अचार बेच रही है, विद्या कौन है? अब यहाँ देखिए सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड क्या आ रहा है, अकेले ही। ठीक है, अगर वो सिंगल हैंडेडली काम कर रही तो वो उद्यमी नहीं हो सकती क्योंकि उसमें फिर और लोग जुड़ते हैं। तो ये क्या हुआ फिर, ये हुआ आपका सेल्फ एम्प्लॉयड यानी स्वरोजगार हुआ ये। ठीक है, विद्या अचार बनाती होममेड एंड अपने पड़ोसियों में बेच देती है, उसके साथ कोई नहीं है और, तो क्या हुआ, सेल्फ एम्प्लॉयड स्वरोजगार। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, Pawan provides AC repair service at a fixed fee. He has a contract with the local AC store. The store refers him to customers who need to repair their AC. Who is Pawan? देखिए यहाँ कह रहा है पवन जो है एक निश्चित शुल्क पे एसी की मरम्मत की सेवा प्रदान करता है। उसका एक स्थानीय एसी स्टोर के साथ अनुबंध है। स्टोर उसे उन ग्राहकों के पास भेजता है जिन्हें अपने एसी की मरम्मत करवाने की आवश्यकता होती है। तो पवन क्या हुआ, पवन अपना काम कर रहा है ना, तो पवन क्या हुआ यहाँ पे, सेल्फ एम्प्लॉयड हुआ। पवन ने अपना स्वरोजगार शुरू किया है एसी रिपेयर करने का। ठीक है, राइट आंसर क्या हो गया आपका, ऑप्शन नंबर डी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, how does market scan help a business. देखिए मार्केट स्कैन, ये भी क्वेश्चन प्रीवियस जो पीडीएफ आए थे उसमें थे। मार्केट स्कैन किसी व्यवसाय को कैसे मदद करता है? जैसे आप कोई चीज़ स्कैन करते हैं ना, कंप्यूटर में वायरस स्कैन करते हैं तो उसमें पता चल जाता है ना कहाँ कहाँ किस फाइल के बीच में क्या छिपा बैठा है। ऐसे जो मार्केट स्कैन होता है ना, किसी भी चीज़ का स्कैन का मतलब होता है उसके बारे में एकदम गहन जानकारी ले आना, सारे आइडियाज़ ले आना। तो मार्केट स्कैन का क्या मतलब होता है यहाँ पे? मार्केट स्कैन का मतलब ये होता है, पहला ऑप्शन दे रहा है give an idea about the customer, सबसे इंपॉर्टेंट है ग्राहकों के बारे में आपको एक विचार मिल जाता है। बी है help understand about other similar business. जब आप मार्केट स्कैन करेंगे, मार्केट में आप कस्टमर से मिलेंगे, ये सब चीज़ें जानेंगे, इसी के साथ साथ जो बिजनेस आप सोच रहे हैं उसके सिमिलर कुछ बिजनेस कितने कितने वो आप पता कर पाएंगे। सी होता है help to make the business plan. अब मार्केट स्कैन के बाद आप बिजनेस प्लान बना पाएंगे क्योंकि आपको कस्टमर्स और कॉम्पिटिटिव बिजनेस के बारे में पता चल गया कि आपकी टक्कर किससे रहेगी एंड आपका कस्टमर कौन है। तो यानी डी यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव आपका सही हो जाएगा। मार्केट स्कैन इन सभी चीज़ों में आपकी मदद करता है।
सत्रह नंबर क्वेश्चन है, market scan covers. Market scan cover करता है, क्या क्या कवर करता है? पहला है analyse customer needs and anticipate competitive action, यानी ग्राहकों की ज़रूरतों का विश्लेषण करना और प्रतिस्पर्धी कार्रवाइयों का अनुमान लगाना, ठीक है। बी है अंडरस्टैंडिंग द बिजनेस मार्केट, यानी बिजनेस मार्केट को समझना। सी है कस्टमर इंटरेक्शन, ग्राहकों से संपर्क करना। या डी है मार्केट रिसर्च, यानी बाजार का अनुसंधान। तो राइट आंसर आपका यहाँ पे ए है, मार्केट स्कैन कवर करता है आपका कस्टमर्स को एनालाइज करना, उनकी नीड क्या है, उन, वो ठीक है, साथ में जो कॉम्पिटिटिव एक्शन है आपका, मार्केट में कंपटीशन भी आएगा, आप आएंगे तो उन सबसे कैसे आपको, ठीक है, अनुमान लगा के किस तरह से आपको आगे बढ़ना, उसे हम लोग यहाँ पे मार्केट स्कैन में कवर करते हैं। अगला क्वेश्चन है, market scan can be conducted to find out. Market scan यह पता लगाने के लिए कराया जा सकता है, क्या पता लगाने के लिए? इंफॉर्मेशन ऑन कस्टमर्स नीड, मतलब ग्राहकों की आवश्यकता के बारे में बिल्कुल पता चलेगा। इंफॉर्मेशन ऑन न्यू ट्रेंड, नया क्या रुझान आ रहा है मार्केट में उसके बारे में बिल्कुल सही है। सी है इंफॉर्मेशन ऑन कंपटीटर्स, प्रतिस्पर्धी जो आपके हों, जैसे सपोज करिए आप एक स्वरोजगार शुरू करने जा रहे हैं एसी रिपेयरिंग का, जस्ट एग्जांपल पीछे आया था, बट आप जाते हैं जब मार्केट में एक छोटी सी आप शॉप लेना चाहते हैं कुछ, तो आप देखते हैं उस मार्केट पहले से तीन लोग हैं और जिनके की बहुत अच्छे कस्टमर्स बने हैं, तो मतलब आपके क्या हुए, कॉम्पिटिटिव हुए। अब आपको उसके अकॉर्डिंग प्लान बनाना होगा कि हम कैसा प्लान बनाएं उनके कस्टमर्स टूट के हमसे काम कराना शुरू कर दें, ठीक है, इसलिए बिजनेस प्लान जरूरी होता है। तो यहाँ पे ऑल ऑफ द अबव जो है सही हो जाएगा आपका। मार्केट स्कैन ये सारी इन्फॉर्मेशन, ये सारी चीज़ें पता लगाने में आपकी मदद करता है। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, Geeta wants to start a tailoring shop, boutique जिसे कहते हैं, ठीक है। Her trainer asked her to do a market scan, Geeta should do the market scan in. देखिए गीता जो है अपना एक बुटीक यानी टेलरिंग शॉप का बिजनेस शुरू करना चाहती है, बट उनके जो ट्रेनर है ना उन्होंने कहा पहले आप मार्केट स्कैन कर लो। तो गीता को कौन सा मार्केट स्कैन करना चाहिए, ठीक है। बेकरी सेक्टर तो बेकरी सेक्टर तो बिल्कुल नहीं करना है, क्यों? क्योंकि वो तो ऑलरेडी टेलरिंग शॉप पे जाना है। ब्यूटी पार्लर ये भी नहीं, टेलरिंग एंड टेक्सटाइल इंडस्ट्री बिल्कुल, गीता को टेलरिंग और टेक्सटाइल इंडस्ट्री का जो है मार्केट स्कैन करना होगा। राइट आंसर क्या हो गया आपका, ऑप्शन नंबर सी। बीसवां क्वेश्चन है, Lakshmi plans to start a beauty parlour, what kind of information should she not collect in the market scan. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, not scan करके आपको कंफ्यूज करने की कोशिश। क्वेश्चन है, लक्ष्मी एक ब्यूटी पार्लर शुरू करने की योजना बना रही है, उसे मार्केट स्कैन में किस प्रकार की जानकारी एकत्र नहीं करनी चाहिए। तो ब्यूटी पार्लर है मतलब यहाँ पे कपड़े और जूते का कोई मतलब नहीं, पहला ही आंसर आपको सही दिख रहा है, बाकी सारे मतलब बाकी सारे आंसर यहाँ पे गलत हैं। क्यों गलत हैं? क्योंकि यहाँ पूछा नहीं करना चाहिए, अगर पूछता करना चाहिए तो ये तीनों सही होता, ये गलत होता, ठीक है। तो राइट आंसर क्या हो गया आपका, information on clothes and shoes, ठीक है, कपड़े और जूते के बारे में जो सूचना है उसकी ब्यूटी पार्लर के बिजनेस में कोई रोल नहीं है।
21 नंबर क्वेश्चन है, customers needs can be understood through, ग्राहक की जो आवश्यकताएं हैं उन्हें हम किसके माध्यम से समझ सकते हैं, किसके माध्यम से समझेंगे? कस्टमर सर्वे से, सेलिंग यानी बेचने से, टॉकिंग टू our family अपने परिवार से बात करने से, या कस्टमर सर्विस यानी ग्राहक सेवा से। ध्यान दीजिए, कस्टमर को समझने के लिए, कस्टमर की नीड समझने के लिए कस्टमर सर्वे सबसे इंपॉर्टेंट आइडिया होता है। ठीक है, राइट आंसर क्या हो गया आपका? Option number A. Next question, an entrepreneur needs to maintain good space with his customers. यहाँ कह रहा है एक उद्यमी को अपने ग्राहक के साथ अच्छा बनाए रखने की आवश्यकता होती है। कम्युनिकेशन, रिलेशनशिप, बिहेवियर या फ्रेंडशिप। ध्यान दीजिए, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी, रिलेशनशिप। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 है यहाँ पे, customers like a product और सर्विस बिकॉज ऑफ, ग्राहकों की कोई उत्पाद या सेवा इसलिए पसंद आती क्योंकि प्राइस यानी मूल्य उसका, गुड क्वालिटी अच्छी क्वालिटी रहती इसलिए, फील ऑफ द प्रोडक्ट और सर्विस उत्पाद या सेवा का अनुभव करना, या डी है ऑल ऑफ द एबव। ध्यान दीजिए, कस्टमर उसी प्रोडक्ट को लाइक करेंगे जिनमें प्राइस भी जिसका अच्छा हो, क्वालिटी भी अच्छी हो, एंड वो प्रोडक्ट या सर्विस जो भी है, ठीक है, उसमें फील भी हो, एक अनुभव भी हो कस्टमर को, तो वो क्या होते हैं यहाँ पे खुश रहते हैं, पसंद आती है उन्हें। तो राइट आंसर हो गया आपका all of the above. Question number thirty, uh, twenty four है, Shilpa wants to start a soap making company. Soap मतलब होता है साबुन। What kind of question should she not ask her customer. देखिए फिर से आया ना शुड नॉट आस्क, यहाँ आस्क नहीं रहे, तो यहाँ पे पूछ रहा है किस प्रकार का प्रश्न नहीं पूछना चाहिए। पहला ये देखिए, which type of soap do you buy, ये तो आप पूछेंगे किस तरह का सोप आप लेते हो। बी है do you like to eat chaats, क्या आपको चाट खाना पसंद है, ये इरेलीवेंट हो गया यहाँ पे, ठीक है। सी है how much do you pay for soap, आप साबुन के लिए कितना भुगतान करते हैं। या डी है डू यू यूज सोप, क्या आप साबुन का उपयोग करते हैं, ठीक है। इन सब का आंसर अगर हाँ है, ठीक, क्यों हाँ है, क्योंकि यहाँ पे ये सारे क्वेश्चन आप पूछेंगे। तो यहाँ पे ना क्या है, do you like to eat chaats, मतलब क्या आपको चाट खाना पसंद है। ये साबुन बनाने वाली कंपनी के लिए कोई रिलेवेंट क्वेश्चन यहाँ पे नहीं बन रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 25 number, Rupa wants to start a new business but she is not sure which product she should choose to start her business, what will be her basic research to finalise her product. ठीक है, यहाँ रूपा एक नया व्यवसाय शुरू करना चाह रही, लेकिन वो निश्चित नहीं है कि उसे अपना व्यवसाय शुरू करने के लिए कौन सा प्रोडक्ट चुनना चाहिए। अपने उत्पाद को अंतिम रूप देने के लिए उसका बुनियादी शोध क्या होगा, मतलब बुनियादी शोध क्या रहेगा। लोन फ्रॉम बैंक, बैंक से लोन तो शुरुआत में नहीं लेना है। बी है बाइंग प्रोडक्ट फ्रॉम अदर, दूसरों से उत्पाद खरीद लेना। सी है सर्च हाउ टू एडवर्टाइज, खोजें कि उत्पाद का विज्ञापन कैसे करें। या डी है research on product and service that customers are currently using, उन उत्पादों और सेवाओं पर शोध करें जिनका ग्राहक वर्तमान में क्या कर रहे हैं, उपयोग कर रहे हैं। तो यही यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर 26 है यहाँ पे, product and services are two things that can be sold. Product is what be what can be seen, touched and used, services is what be space. यानी उत्पाद और सेवा दो चीज़ें हैं जिन्हें हम बेच रहे हैं, ठीक है। उत्पाद वो है जिसे आप देख सकते हैं, टच कर सकते हैं, उपयोग कर सकते हैं, बट सेवा क्या है? बाई फ्रॉम वेजिटेबल शॉप, मतलब आप सब्जी की दुकान से सब्जी खरीद रहे हैं, वो सेवा है नहीं। फील एक्सपीरियंस एंड एंजॉय, महसूस करें, अनुभव करें और आनंद लें। पे विद गूगल पे, यानी डू नॉट एंजॉय। यहाँ राइट आंसर आपका है फील एक्सपीरियंस एंड एंजॉय, ठीक है। जो सेवा है उसे आप फील कर सकते हैं, एक्सपीरियंस कर सकते हैं और वहाँ पे इंजॉय कर सकते हैं, आनंद ले सकते हैं सेवा का। जिस तरह आप होटल वगैरह में देखते हैं ना, आता है एक वेटर, प्रॉपर आपका हर चीज़ जो आप मांगते हैं आपको मिलता है, लास्ट में आप उसे टिप देते हैं, तो वो सर्विस है, ठीक है। एंड कोई प्रोडक्ट बनाना, जैसे माचिस बनाना, पेन बनाना, मोबाइल बनाना, ये सब क्या है, ये सर्विस नहीं, ये क्या है, प्रोडक्ट हैं आपके। 27 नंबर क्वेश्चन है, product is an object that can be. Product क्या है, एक वस्तु है जो सीन देखी जा सकती है, टच छुई जा सकती है, सीन टच्ड एंड यूज्ड, मतलब ये तीनों काम किए जा सकते हैं किसके, ऑब्जेक्ट के, ठीक है। तो राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे। 28वां क्वेश्चन है, Shravan serves as a delivery agent delivering tomatoes from a farmer to a company that makes tomato sauce. What is Shravan's job? Shravan एक डिलीवरी एजेंट के रूप में किसान से टमाटर सॉस बनाने वाली कंपनी तक टमाटर पहुंचाने का काम करता है। श्रवण का काम क्या है? सेलर है वो, सर्विस प्रोवाइडर है, बायर है या डिस्ट्रीब्यूटर है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर यहाँ पे डी, सॉरी बी, सर्विस प्रोवाइडर या सेवा प्रदाता है वहाँ पे कौन, श्रवण, ठीक है। अगला क्वेश्चन है 29 number, select the example of a service from the options. अब विकल्पों में से आपको सेवा का उदाहरण चुनना है, प्रोडक्ट का नहीं, जो सर्विसेज होती हैं। मसाला डोसा है, सर्विस नहीं है, ठीक है, एक आइटम या प्रोडक्ट है जो आपको मिल रहा है खाने के लिए। मोबाइल रिपेयर, ये मोबाइल रिपेयर जो है प्योरली क्या है, एक सर्विस है, ठीक है। बाकी वाटर बॉटल या चिकन कबाब या मसाला डोसा, ये सब आपके क्या हैं, सर्विसेज नहीं हैं। 30 नंबर क्वेश्चन है, select the example of a product from the options. विकल्पों में से किसी उत्पाद का उदाहरण चुनना है आपको। होम पेंटिंग क्या है, उत्पाद है नहीं, सर्विस है। पार्लर सर्विस सर्विस है। शर्ट, यहाँ पे शर्ट आपका एक प्रोडक्ट है, ये सर्विस नहीं है, तो राइट आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी, शर्ट। 31 नंबर क्वेश्चन है, द बिजनेस आइडिया शुड, जो बिजनेस आइडिया है, व्यावसायिक विचार है, वो क्या होना चाहिए? सेटिस्फाई ओनली माई नीड, मतलब केवल मेरी ज़रूरतें पूरी करेगा। बी है फुलफिल नीड्स और सॉल्व प्रॉब्लम, ज़रूरतों को पूरा करना और समस्याओं का समाधान करना। सी है सेव द वर्ल्ड, दुनिया को बचाना। या डी है नन ऑफ द अबव, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यहाँ आपका राइट आंसर हो जाता है बिजनेस आइडिया ऐसा होना चाहिए जो लोगों की समस्याओं को सॉल्व करे और उनकी ज़रूरतों को भी पूरा करे, ठीक है। इस चीज़ को हमेशा दिमाग में रखना है आपके।
बत्तीस नंबर क्वेश्चन है, a good business idea for a young or new entrepreneur should be sustainable, this means. एक युवा एक नए उद्यमी के लिए एक अच्छा बिजनेस आइडिया टिकाऊ होना चाहिए, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यहाँ चार ऑप्शन दे रहा है। It is easy to use, इसका उपयोग करना आसान है। इट इज़ मेनी डिटेल, इसमें कई विवरण हैं। इट हैज़ बजट, इसका बजट है। It is plan to the present and future business growth, यह वर्तमान और भविष्य के व्यावसायिक विकास के लिए क्या है, योजनाबद्ध है। तो राइट आंसर आपका क्या है यहाँ पे, यही आपका यहाँ पे राइट आंसर है कि ये प्रेजेंट और फ्यूचर बिजनेस ग्रोथ के हिसाब से जो है बिजनेस आइडिया आपका होना चाहिए। तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, what do customers want from any product or service. ग्राहक किसी उत्पाद या सेवा से क्या चाहते हैं? तो ग्राहक कोई उत्पाद हो या कोई सेवा हो, उन्हें क्या चाहिए? अच्छा प्राइस चाहिए, अच्छा सेटिस्फैक्शन चाहिए, अच्छी क्वालिटी चाहिए, मतलब ये तीनों चीज़ चाहिए। तो राइट आंसर क्या हो जाता है आपका, option number D, all of the above. Next है यहाँ पे low investment business plan means, कम निवेश वाली व्यावसायिक योजना या व्यवसाय योजना का अर्थ क्या होता है? The plan is a new idea, मतलब एक नया विचार है। The plan needs a small amount to start a business, व्यवसाय शुरू करने के लिए योजना में एक छोटी सी राशि की आवश्यकता होती है। डी है the plan should start immediately, योजना तुरंत शुरू होनी चाहिए। तो यहाँ पे आपका right answer option number B, the plan needs a small amount to start a business, मतलब व्यवसाय शुरू करने के लिए आपके पास एक छोटी धनराशि की आवश्यकता होती है। 35 नंबर क्वेश्चन है, unique selling proportion proposition, USP जिसे कहते हैं, इस पर बहुत बवाल भी हुआ था ना। Unique selling proposition of a business plan refers to, किसी व्यवसाय खोज का अद्वितीय जो भी विक्रय प्रस्ताव यहाँ पे है यूएसपी, ठीक, वो किसे संदर्भित करता है? चार ऑप्शंस हैं, a special budget for the business, व्यवसाय के लिए एक विशेष बजट को, a new customer for the business, व्यवसाय के लिए एक नए ग्राहक को, a special or different idea for business, किसी व्यवसाय के लिए एक अच्छे या भिन्न विचार का, या डी है an old business is updated, किसी पुराने बिजनेस को ही अपडेट किया गया लग रहा है वो। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर आपका a special or different idea for a business, किसी व्यवसाय के लिए एक विशेष या भिन्न विचार रखते हुए, मतलब उसे यूनिक सेलिंग प्रोपोजिशन वही होता है आपका, जो कि आपको बाकी से अलग बनाएगा। तो ये 35 क्वेश्चंस थे। अब अगला जो पार्ट होगा आपका क्लास 18 होगा, उसमें आने वाले और 35 क्वेश्चन रहेंगे इसी मॉड्यूल से। उसके बाद जो है आपको संडे शाम तक का प्रॉमिस है हमारा, संडे इवनिंग से पहले पहले आपका एम्प्लॉयबिलिटी हमारी पूरी कोशिश है कि हम कंप्लीट करवा देंगे। वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। बारी है आपकी। The government collects space from the citizen, सरकार नागरिकों से क्या वसूल करती? लोन, टैक्स, डिडक्शन या कन्वेयंस। पब्लिक से क्या लिया जाता है? तो यहाँ पे जो भी राइट आंसर होगा आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। जिनका भी आंसर सही होगा उस पर हम लाइक और रिप्लाई जरूर करेंगे। तो प्लीज़ मिलते हैं अगले अपडेट साथ अगले वीडियो में। तब तक आप लोग ख्याल रखिएगा अपना, अच्छे से पढ़ाई करते रहिएगा। वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना है। Thank you very much.